नमस्कार दोस्तों मैं संजय आप देख रहे हैं Agrarian BHU तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीडियो का मब्म यानि की मास्टर एक्री बिजनेस मेनेजमेंट ठीक है तो बहुत सारी स्टुडेंट्स और कुछ स्टुडेंट्स बार-बार मेसेज करके पूछ रहे थे के सारे इस पर वीडियो कब बनाएंगे तो आज इसी टॉपिक के बारे में हम डिसकस करने जा रहा ह इसका एक्जाम पैटर्न क्या है इसकी फीस क्या है ठीक है सब कुछ हम डिसकस करेंगे तो वीडियो को आखरी तक देखते रहेगा और चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि जो यह एक्जाम होता है MABM का Agri Business Management का इसके लिए eligibility क्या होना चाहिए या क्या है तो B.C.A.G. तो compulsory है यह आप B.C.A.G. वाले हैं तो आप eligibility वाले हैं इसके सांसांत allied discipline मतलब की बेटरिनारी साइंस फिसरी यह सब जो एक्री कल्चर से जुड़ू ही degree courses जो चलते हैं ठीक है फिर इसके बाद है B.C. Home Science या Life Science ठीक है यह भी इस एक्जाम के लिए eligible होते है और एक चीज़ और है कि जो एक्जाम के लिए minimum जो marks का क्राइटरिया रखा गया है वह है 50% marks चाहे B.C.A.G. या एलाइट से discipline में हो या B.C. Home Science या Life Science में हो ठीक है तो यह इसका एक्जाम eligibility criteria हो गया अब next हम बात करने वाले हैं कि जो एक्जाम होता है MABM का जो एक्जाम होता है उसका exam pattern क्या है कौन से subject से कितने question आते हैं या क्या क्या subject है तो पहले हम subject की बात कर लेते हैं टोटल क्या है कि जो एक्जाम होता है MABM का उस exam में आते हैं 120 question ठीक है 120 question आते हैं तो यह आते हैं चार section में ठीक है चार section में आते हैं तो जो पहला वाला जो subject जिसको हम बोलेंगे verbal ability यानि English language का यह subject है English आती है दूसरा जो subject है वो quantitative aptitude यानि की maths जिसको हम बोलते हैं ठीक है तीसरा जो subject ग्रोप है वो है logical reasoning ठीक है और चौथा जो ग्रोप है या subject जो है वो है general knowledge यानि की जिसको हम बोलेंगे current affairs ठीक है और agricultural sciences यानि की इसमें ज्यादा तर economics के question आते हैं और agriculture के question आते हैं यहां तक clear हुआ एक वार फिर से बता देता हूं बरवल एक मिनट सोरी बर बरवल ability English आएगी फिर quantitative attitude के कुछ question होते हैं मैंस के फिर रिजनिंग के कुछ होते हैं फिर कुछ general awareness के होते हैं लब banking से related भी आता है इसमें banking यानि की एग्री culture से नावाट का कुछ पूछ लेगा प्रिजेंट में नावाट के chairman कौन है ठीक है इसकी subsidies क्या है मलब agriculture से related कुछ current affair भी इसका पूछ लेता है फिपा आवाट के बारे में कुछ पूछ लेगा और agriculture science यानि इसमें आएगा आएगा स्वरी इसमें आपका आएगा economics economics बाला पार्ट ज्यादा पूछता और इसमें 30 कोशन पूछते हैं यानि English language के 30 कोशन है दूसरा maths जो है उससे 30 कोशन आते हैं तीसरा आता है logical reasoning इससे 30 कोशन आते हैं चौता है जीके यानि जनरल knowledge or current affairs या awareness और agriculture science को मिला के आते हैं 30 कोशन तो यह 4 stream हो गई टोटल कोशन हो गया आपके 120 कोशन हो ठीके और जो एक कोशन होता है वो तीन नमर का होता है तो जो marks आपके हो जाएंगे वो हो जाएंगे आपके 360 marks हो जाएंगे यहाँ तक clear हुआ चार subject आते हैं एस subject से 30 नमर का हो गया ठीक है अब आगे हम बात करने वाले हैं sorry आगे हम बात करेंगे कि इसकी fees क्या है इसका duration क्या है तो इस slide में हम बात करने वाले हैं कि यह जो course का detail क्या है actually यह course जो है जो BHU यानि की बनारास Hindu University जो वारा नसी उत्तर प्रदेश में है उसका एक second campus है जिसको बोलते है RG RGSC यानि की R मतलब राजी गांधी साउथ केंपस RGSC ठीक है तो यह इसके अंदर ही यह course चलता है बनारास से थोड़ा सा दूर है 55 km और इसकी जो मानता है वो BHU से ही है इस course की जो fees है वो 1.500 रुपे यानि की 75,000 रुपे पर साल इसकी लगती है और जो duration है इस साल का यह दो admission अगर आप cancel करवाएंगे या नहीं admission ने लेंगे तो उसका चार्ज लगता है वो 25,000 रुपे लगता है आफ्टर काउंसलिंग या admission लेने के बाद आपको अगर admission कैंसल कराना है तो ठीक है समझ गए दो साल का course है फीज 500 रुपे है 75,000 रुपे साल का फीज लगता है और जो अगर तक आपको समझ में आ गया होगा मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो अपना Agrarian Bhu जो चैनल है वो टेलिग्राम पे भी WhatsApp और Instagram सभी पे है YouTube के साथ साथ भी और इन सब की लिंक में description में दे दिय हूँ आप वहां से जाके जोइन कर सकते हैं और वीडियो अच्छी है लगे दो इसको लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और जितने भी Agriculture के दोस्ते हैं या जो M.A.B.M. के पार कोर्स में जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर उन लोगों के साथ सेयर करें आप और अगर वीडियो की और कोई वीडियो चाहिए हो तो आप कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो से रेलेटेड M.A.C.A.G. B.A.C.A.G. और MP का MPPAT सारी वीडियो इस चैनल में दे रखियें उन सबकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखिये वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जय हैं